नमस्कार दोस्तों, मेरे तेज पासवान आज की वीडियो में सीखने वाले हैं Salary Sheet के बारे में। तो दोस्तों अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो शुरू से अंत तक देखिएगा, तभी आप समझ पाएंगे और सीख पाएंगे। और आपको Salary Sheet बनाने आ गया तो आप कहीं भी जॉब और नौकरी पा सकते हैं आसानी से और एक अच्छी सैलरी भी ले सकते हैं। तो चलते हैं दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप जानने वाले हैं मोबाइल एक्सेल के अंदर। तो वीडियो को एंड तक बनी रहेगा। तो चलते वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों।
दोस्तों हमने एक्सेल को ओपन कर लिया है और एक Salary Sheet का फॉर्मेट हमने बना लिया इस तरीके से। सबसे पहले हमने लिखा है यहाँ पर सीरियल नंबर और यहाँ पर लिखा हमने नेम, जो भी एम्प्लॉय नेम है, और यहाँ पर सीरियल नंबर नॉर्मली आपको पुटअप करना होगा। उसके बाद हमने लिखा है बेसिक सैलरी। सैलरी जैसे यहाँ पर लिखा है पाँच हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार, सात हज़ार, पंद्रह हज़ार, इस तरीके से जो भी जितना भी सैलरी मिलता होगा आप लिख सकते हैं यहाँ पर। अब बात करते हैं हम निकालेंगे D A, T A, H R A और एम ए और ग्रोस सैलरी। उसके बाद हम निकालेंगे पी एफ और नेट सैलरी। तो इसके लिए क्या लगाना है, सिंपल फॉर्मूला है। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, हमें निकालना है डी ए। तो डी ए के लिए सबसे पहले हम इसे जूम कर लेते हैं, थोड़ा जूम इन कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर क्या लगाना है, इक्वल लगाना है। क्या इक्वल बराबर। उसके बाद आपको जाना है बेसिक सैलरी पे। बेसिक सैलरी पे जाने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, मल्टीप्लाई का साइन। ओके, तो मल्टीप्लाई का साइन ये रहा। जो भी आपको जितना भी परसेंटेज मिल रहा है डीए, तो हम ले लेते हैं नॉर्मली ग्यारह परसेंट, मल्टीप्लाई सॉरी डिवाइड हंड्रेड, या हंड्रेड करेंगे और कर देंगे हम इंटर, इंटर मीन्स ओके। तो करते हैं तो कितना बनाइए पाँच सौ पचास। ये क्या हो गया हमारा डीए। अब ऐसे हम सबका निकालेंगे, जैसे रोहित का हो गया पाँच सौ पचास डीए। अब ऐसे हम सबका फिलअप करेंगे, तो यहाँ पर फिल और इसको नीचे तक लेके आ जाएंगे। यहाँ सबका निकल गया आठ सौ अस्सी, किसी का ग्यारह सौ, किसी का सात सौ सत्तर, इस तरीके से सैलरी के अकॉर्डिंग है। अब हम निकालेंगे टी ए। टी ए भी सिंपल सा है, कुछ नहीं करना आपको, इक्वल लगाना है और यहाँ पर जाना है बेसिक सैलरी पे, क्योंकि हम सैलरी को ही लेंगे। ओके, अब यहाँ पर लगाना है मल्टीप्लाई। तो मल्टीप्लाई क्या करेंगे हम, यहाँ पर जो भी आपका डीए निकलता होगा, जैसे हम ले लेते हैं यहाँ पर सेवन परसेंट। ओके, और यहाँ पर डिवाइड हंड्रेड। ओके, तो हम हंड्रेड दे देते हैं। उसके बाद इंटर, सेम कितना आया साढ़े तीन सौ। सेम इसको भी हम ऑटो फिल करेंगे। यहाँ पर ये ऑटो फिल का सम आ गया। अब नीचे तक यहाँ कर लेंगे सिलेक्ट। उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए कृष्णा का सेम इस तरीके से आपको निकालना है, सबका निकलते हुए आ जा रहा है। अब हम निकालेंगे एच आर ए। ओके, तो सिंपल सा दोस्तों क्या करना है, आपको इक्वल लगाना है। ध्यान से देखिए तभी आप समझ पाएंगे। इक्वल सेम आपको कहाँ जाना है, बेसिक सैलरी पे। उसके बाद आपको क्या करना है, बेसिक सैलरी पे आने के बाद मल्टीप्लाई का साइन। अब एच आर ए जितना भी आपको मिलता होगा, चाहे जितना भी करता होगा, वहां पर लिखते हैं मान लो फाइव परसेंट, जितना भी आपको डालना है, ठीक है। और यहाँ पर कर देंगे डिवाइड, कितना हंड्रेड और लिखते हैं हंड्रेड यहाँ पे, और सॉरी वेक हंड्रेड और करते हैं इंटर, इंटर मीन्स ओके। तो यहाँ पर कितना आया, ढाई सौ। अब ऐसे सबका निकालेंगे, जैसे कृष्णा का, पूजा का, माधुरी का, अनूप का, ऐसे सबका हम फिल करेंगे ऑटो फिल, जिससे ऑटोमेटिक सारे फॉर्मूले यहाँ पर पुटअप हो जाएंगे। तो देखिए जैसे अगर इसका चेक करें तो सेम अनूप का कितना निकल रहा है, साढ़े सात सौ। अब हम निकालेंगे एम ए, तो एम ए भी सिंपल सा है, कुछ नहीं करना आपको, इक्वल लगाना है और यहाँ पर किस पे जाना है, बेसिक सैलरी पे, मल्टीप्लाई, आपको मल्टीप्लाई का साइन देना है। उसके बाद जो भी हम ले लेते हैं यहाँ पर बारह परसेंट, उसके बाद डिवाइड हंड्रेड और करते हैं हम इंटर, तो निकला छः सौ। ऐसे सबका निकालेंगे हम, फिल करेंगे और सबका ऑटोमेटिक यहाँ तक जहाँ तक हमें आंसर चाहिए वहाँ तक हम सिलेक्ट कर लेंगे। तो ये आ गया। अब निकालेंगे ग्रोस सैलरी। तो यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपका फॉर्मूला आ गया, कौन सा फॉर्मूला, सम का। सम मतलब क्या होता है, जोड़ना, ऐड करना या प्लस करना, जो भी आप बोल लीजिए। तो यहाँ पर एस यू ओके एम, उसके बाद आपको क्या करना है, ब्रैकेट करना है ओपन, तो ब्रैकेट ओपन, उसके बाद हमें जाना है डी ए से लेके, सॉरी बेसिक सैलरी से लेके एम ए तक आना है, उसके बाद कर देना है इंटर, तो आपका निकल के आ गया। ऐसे ही हमें सबका निकालना है, तो सबका निकालते हैं फिल, और ये हमने निकाल लिया। तो देखिए यहाँ पर किसी का बना है बीस हज़ार दो सौ पचास रुपया, किसी का बना है छः हज़ार सात सौ पचास रुपया। तो इस तरीके से सबका बना है ग्रोस सैलरी। अब हम क्या निकालेंगे, पीएफ। ओके, पीएफ आपको अच्छे से पता होगा पीएफ क्या होता है। तो अब निकालेंगे हम पीएफ। तो दोस्तों वीडियो को सही से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, तभी आप समझ पाएंगे और सीख पाएंगे। ओके, तो पीएफ निकालने से पहले एक बार सबका देख लेते हैं फॉर्मूला कैसे लगना है। देखो ये इस तरीके से लगाना है। ओके, तो पीएफ निकालने के लिए भी आपको क्या करना होगा, इसको हम ओके करते हैं। सेम सबका भी ऐसी है, हमने बेसिक ही लिया है इस तरीके से। अब पीएफ निकालने के लिए फिर भी हमें किसे लेना पड़ेगा, बेसिक सैलरी को ही लेना पड़ेगा। तो सेम क्या है, इक्वल लगाएंगे, तो लगाते हैं हम इक्वल, और किस पे जाएंगे, बेसिक सैलरी पे। उसके बाद मल्टीप्लाई का साइन। अब जो भी आपका पीएफ कटता होगा हम उतना पीएफ ले लेते हैं, जैसे लाइक हम ले लेते हैं बारह percent, multiply sorry divide hundred. उसके बाद क्या कर देना है आपको, इंटर। तो करते हैं इंटर, तो इंटर करते हैं यहाँ पर निकल गया पीएफ छः सौ रुपया। वैसे सबका निकालते हैं तो फिल, तो ये सबका निकल गया। अब हमें निकालना है नेट सैलरी, जो कि सामने वाले को दिया जाएगा या जो भी मिलेगा। तो कैसे क्या करना है, आपको ग्रोथ सैलरी से पीएफ सैलरी को माइनस कर देना है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम लगाएंगे इक्वल, ठीक है, किस पे जाना है, ग्रोथ सैलरी पे, माइनस माइनस का साइन और जाना है पी एफ पे और कर देना इंटर। तो कितना ये आपका नेट सैलरी निकल गया। वैसे ही सबका निकालेंगे तो हमें क्या कर देना, ऑटो फिल कर देना है। तो फिल करते हैं तो देखिए सबका निकल गया पीएफ काटने के बाद, पीएफ निकालने के बाद। तो इस तरीके से आप फॉर्मूला लगाए हैं। तो दोस्तों एक बार और समझ लेते हैं। देखिए सबसे पहले क्या, नॉर्मली हम एक छोटा सा खुद से लिख लेते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ सिक्स सीरियल नंबर, ओके, और यहाँ पर नाम लिख लेता हूँ मैं जैसे रितेश, ओके, मैंने लिख लिया रितेश, और यहाँ पर लिख लेता हूँ सैलरी मान लो पचास हज़ार। और अब हम हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है इसका डीए। तो डीए निकालते हैं तो सिंपल सा डीए का थोड़ा अलग फॉर्मूला ले लेते हैं, इसका अलग ले लेते हैं, ठीक है। इक्वल बेसिक सैलरी, उसके बाद क्या करना है मल्टीप्लाई, हम ले लिया यहाँ पर बारह परसेंट और डिवाइड हंड्रेड, तो ले लेते हैं हंड्रेड और कर दें इंटर। तो देखिए इसका निकल गया। सेम इसमें भी वैसे निकालना है, तो क्या करना है, equal basic salary multiply, sorry हाँ मल्टीप्लाई, उसके बाद क्या करना है आपको, जो भी लेना है जितना परसेंट, मान लो हम लेते हैं नौ परसेंट, डिवाइड हंड्रेड और एंटर। तो इस तरीके से इसका भी हम क्या निकालेंगे अब एच आर ए। तो एच आर निकालने के लिए क्या करना है, इक्वल बेसिक सैलरी, उसके बाद क्या करना है मल्टीप्लाई का साइन, और यहाँ पर क्या लिखना है, जो भी आपको जितना परसेंट, मान लो पंद्रह परसेंट और डिवाइड हंड्रेड, तो ये निकल गया एच आर ए। अब निकालते हैं एम ए, तो एम ए निकालते हैं हम, तो क्या करना है इक्वल और जाना है आपको बेसिक सैलरी पे, मल्टीप्लाई जो भी आपको जितना परसेंट, और उसके बाद क्या करना है डिवाइड हंड्रेड। अब निकालना है ग्रोस सैलरी, तो सेम इक्वल टू सम, तो equal S U M bracket करना है ओपन, उसके बाद जाना है इस पे और यहाँ से सिलेक्ट करते हुए आना है यहाँ तक और कर देना है ब्रैकेट क्लोज। क्लोज करने के बाद एंटर, तो यहाँ पर निकल गया, आ गया कितना, ये आ गया चौहत्तर हजार, ठीक है। अब निकालेंगे पीएफ, तो पीएफ भी क्या करना है सेम इक्वल लगाना है और जाना है बेसिक सैलरी पे और मल्टीप्लाई क्या करना है, मल्टीप्लाई का साइन ये रहा। उसके बाद आपको क्या करना है, जितना भी परसेंटेज, जैसे हम लिख लेते हैं बारह परसेंट डिवाइड हंड्रेड और एंटर, तो ये निकल के आ गया छः हज़ार। अब निकालते हैं नेट सैलरी कितना आता है, तो यहाँ पर क्या करना है इक्वल लगाना है, सम पे जाना है, सॉरी सम मतलब ग्रोथ सैलरी पे जाना है। उसके बाद क्या करना है माइनस का साइन और आना है पीएफ पे और कर देना एंटर।
तो कितना इनका सैलरी बना, छः हज़ार, सॉरी सिक्सटी एट हज़ार, ठीक है। तो आपका बन गया अड़सठ हज़ार, यहाँ पर निकल के आ गया नेट सैलरी जो कि सामने वाले को हमें देना है या जो भी है, ठीक है। तो इस तरीके से हमें Salary Sheet करना है कंप्लीट। तो दोस्तों आशा करूंगा कि ये वीडियो बहुत पसंद है और पसंद है तो प्लीज चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि आपके यार दोस्त फोन के अंदर ही सीख पाएँ। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तो दोस्तों ऐसी वीडियो देखने के लिए पहले इस चैनल को सब्सक्राइब किए बिना जाइएगा मत। Thank you.